सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप फ्री फायर गेम को खेलते हैं, अगर आपने फ्री फायर गेम इंस्टॉल करके रखी हुई है अपने मोबाइल में और जो आपकी गेम है अगर उसको अपडेट करने का ट्राई करते हैं वो अपडेट नहीं हो पाती है, तो उसका सोल्यूशन मैं आज आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, जो आपकी फ्री फायर गेम है। तो अगर आप इस गेम को अपडेट करने का ट्राई करेंगे, आप अपडेट नहीं कर पाएंगे, तो आपको बहुत सारे बग्स भी देखने को मिल सकते हैं। तो अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ। सिंपल सा काम करना है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाएंगे तो स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ। Then उसके बाद यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर आपको क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिलेगा, मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। Then उसके बाद सर्च बार है, सर्च बार में आपको प्ले स्टोर को सर्च कर लेना है। प्ले स्टोर आ चुका है, यहाँ से प्ले स्टोर को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की तरफ स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर क्लिक करिए। Then उसके बाद नीचे क्लियर डेटा है, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और इसका आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है। याद रखिए गूगल प्ले स्टोर का आपको क्लियर ऑल डेटा करना है। Then उसके बाद यहाँ से आपको डायरेक्टली बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब सर्च बार में आपको लिखना होगा गूगल प्ले सर्विस। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गूगल प्ले सर्विस आपको लिखना होगा। ये गूगल प्ले सर्विस आ चुकी है, इसको यहाँ से ओपन करना है। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर स्टोरेज पर फिर से क्लिक कर लेना है और नीचे क्लियर डेटा है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसका आपको क्लियर डेटा नहीं करना है, सिर्फ ओनली क्लियर कैशे करना है। यहाँ पर क्लिक करिए और क्लियर कैशे कर दीजिए। नॉर्मल क्लियर कैशे करने के बाद आपको बैक आना है। Then उसके बाद आपको अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करना है या ऑन ऑफ कर लेना है। जैसे ही अब आप अपना मोबाइल ऑन करेंगे और उसके बाद प्ले स्टोर से जाकर अपनी फ्री फायर गेम को अपडेट करने का ट्राई करेंगे तो आप देखेंगे इजीली आप अपडेट कर पाएंगे अपनी गेम को, कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। सो गाइज आज के वीडियो में आपको बस यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.